की साथ्य ऐराम रान चा täसथे आपया थोड़ी कम हो चुकी है और हमारे खेत में आ चुके सूर लोगों खेत में गायां आती हैं हमारे खेत में आते हैं क्योंकि आप बसक बnteनाख पास में तो सूर भहत ज़ज़ा खतरनाक होते हैं नुक्सान वह करते हैं तो चलिए देखिए आपको में जूम करके दिखा देता हूं वहां पर यह देखना यह वाला है यह सूर ना अभी देखिए सूरों को दबाने के लिए उसको पीछा कर रहे हैं उस और बड़ी सपीट से भाज रहे हैं देखना है मैं आपको जूम करके दिखाता हूं बहुत जदा नुक्सान करते हैं गोबी के अंदर अलू के अंदर साथ में उतर नहर है नहर के पास जागे चड़ेंगे देखिए कितना सपीट भाग रहे हैं सूर अलू में तो इतना नुक्सान करते हैं जैसे जेशी भी से अलू घाट दियों है यह देखना बड़ी सपीट देखिए मैं थोड़ी दूर भी इससे कितना गैप कर दिया नहीं बड़ी सपीट बच्चों समयत आए हुए है तो भूज़ा दा नुक्सान है सूरों का खेत के अंदर देखिए अभी बारिस के अंदर मेरे को भागना पड़ा और बारिस हमारे खेत हैं को भी के बड़ा तंकर है सूर है यह देखिए अभी बरसात में भागना पड़ाने के पिछे अभी जागे निकड़े हैं थोड़ी दिर में फिर आ जाएंगे इनका यह काम है और रात को गाएं आते हैं दिन में सूर आते हैं तो आपके पास भी कोई ऐसा इलाज हो जो सूर खेत मना पड़े तो कॉमेंट करके जुरूर बताई हो भै क्योंकि हम हो चुके हैं परेशान और यह भी नहीं पता किन के हैं सूर जिनका पता उनको माली को जाए कह दे तो ए और एर आते हैं तो आते हैं एंगे